बीजेपी कार्य समिति में बोले जेपी नड्डा, चोरों को सुरक्षा दे रही हैं ममता बनर्जी। बंगाल में बीजेपी कम समय में लंबी यात्रा कर चुकी है। दिल्ली में देश में अब चार वैक्सीन मिलेंगी, फाइजर के साथ बातचीत जारी, डॉक्टर वी के पॉल ने बताई बात। सिप्ला ने मांगी थी डी सी जी आई से मंजूरी, डब्ल्यू एच ओ से मिली हुई है मॉडर्ना की वैक्सीन को मंजूरी, आपात इस्तेमाल के लिए मॉडर्ना की वैक्सीन कर सकेगी आयात। वाराणसी में पेट्रोल के दाम ने लगाया शतक, सौ रुपए का पार पहुंचा प्रीमियम पेट्रोल का रेट। जम्मू कश्मीर पर पीएम मोदी की हाई लेवल मीटिंग, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और एन एस ए डोभाल रहे मौजूद। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ शिवम यादव। मायावती के ट्वीट पर मंत्री नंदगोपाल नंदी ने पलटवार किया है। आपको बता दें कि मायावती ने ट्वीट कर बाबा साहेब के नाम पर सांस्कृतिक केंद्र का शिलान्यास करना नाटकबाजी बताया है। मंत्री नंदगोपाल नंदी ने कहा है कि इस प्रदेश का एक एक दलित अच्छी तरह से जान चुका है कि गांव की खेती होती थी, कुछ दबंग लोग अधिया पर ले लेते थे, वो खेती में बुआई करने का काम करते थे, लेकिन जब कटाई की बात आती तब मायावती टिकट बेचकर तिजोरी में पैसा भरकर रख लेती थी। उन्होंने कहा कि मायावती ने बाबा साहब के नाम पर वोट लिया है, उन्होंने दलित समाज को सिर्फ भ्रमित करने का काम किया है।
भाषण किए या बातें कही या जो उनकी स्कीम बन गई, उनकी योजनाएं बन गई। जैसा कि अभी हमारे सदस्यगण और माननीय मंत्री जी ने भी कहा कि प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हमारे अल्पसंख्यक समाज के बच्चों के हाथ में अगर एक हाथ में कुरान हो तो दूसरे हाथ में लैपटॉप हो। उनके बच्चे केवल अलमारी, स्कूटर, पंचर और ए सी के मिस्त्री ही ना हो, उनको भी हम लोन दे करके उनको भी हम डॉक्टर और इंजीनियर बनाने का काम कर रहे हैं। अभी हमने अल्पसंख्यक के वित्त विकास निगम से एक बेटी को आठ लाख रुपए का लोन दिया है पढ़ाई के लिए।
लखनऊ के हजरतगंज में चौवन हजार सात सौ सोलह पदों पर सिपाही भर्ती को लेकर अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया। अभ्यर्थी प्रदर्शन करते हुए विधान भवन के नजदीक पहुंच गए। आनन फानन में मौके पर पहुंची पुलिस ने उन्हें समझा बुझाकर ज्ञापन लेकर इको गार्डन भेज दिया, जहां पहुंचकर अभ्यर्थियों ने विरोध प्रदर्शन किया। वहीं नियुक्ति के लिए आंदोलनरत पुलिस भर्ती के अभ्यर्थियों के बीच प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू भी पहुंचे।
जहां अजय कुमार लल्लू ने पुलिस भर्ती में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति दिलाने के लिए सदन से सड़क तक कांग्रेस संघर्ष करेगी। वहीं बेरोजगारों के साथ कांग्रेस हमेशा खड़ी हुई है।
की बात मानते हैं तो, लेकिन चार लाख भी रोजगार ये सरकार नहीं दे पाई है। नहीं दे पाई, नहीं दे पाई। सही बात। अभी बहुत सारे अभ्यर्थी कल होम्योपैथिक, फार्मासिस्ट, U P S C, Uttar Pradesh चयन सेवा आयोग के शिक्षक भर्ती और आज पुलिस के जवान भर्ती के लोग।
और ये जनपद के विधूना नगर पंचायत द्वारा पंचायत क्षेत्र में सड़कों और गलियों की साफ सफाई के लिए सफाई कर्मचारियों की तैनाती की है, लेकिन सफाई कर्मचारी की जगह नाबालिग बच्चे हाथों में झाड़ू लिए सड़कों पर झाड़ू मारते नजर आ रहे हैं और अपने हाथों से गंदे कूड़े को भरकर हाथ वाली गाड़ी से खींचते हुए भी। वहीं नाबालिग बच्चे के पिता ने बताया कि ड्यूटी जाते समय तबीयत खराब होने की वजह से सफाई नायक को ये बताया गया, लेकिन सफाई नायक द्वारा उसके बच्चों को जबरन सफाई के लिए ड्यूटी पर लगा दिया गया और सफाई करवा करवाई जा रही है। वहीं इस वीडियो के सामने आ जाने के बाद अधिशासी अधिकारी द्वारा स्वयं बताया गया कि बच्चों के लिए सख्त नियम और कानून बने हैं, लेकिन जानकारी के बाद भी सिर्फ स्पष्टीकरण मांगने और वीडियो की जांच करने की बात कही गई है।
देखिए, ये मामला जो है मेरे संज्ञान में पहले तो नहीं था, कल ये मामला आया है संज्ञान में, वीडियो के विषय में मुझे जानकारी हुई है। इसके संबंध में उन जो कर्मचारी हैं, जो सफाई इंचार्ज है, तो एक सफाई कर्मचारी है, उसको जो है हमने जो है नोटिस जारी किया है और ये इसकी जांच भी बैठा दिया गया है और इसमें जो है अगर उसका दोषी पाया गया है तो उसके खिलाफ।
रामपुर के अजीम नगर थाना क्षेत्र से दहेज का मामला सामने आया है। बता दें कि शादी के दिन दुल्हन सज धज कर तैयार थी, जब बारात रात तक नहीं आई तो लड़की वालों ने लड़के वालों से बारात आने के बारे में पूछा तो लड़के वालों ने दहेज में बोलेरो कार की मांग रख दी, जिसे सुनकर लड़की वालों ने अपनी असमर्थता जताते हुए बोलेरो कार देने से इनकार कर दिया। वहीं मामला जब पुलिस तक जा पहुंचा तो लड़के वालों ने लड़के को घर से फरार कर दिया।
आज मेरी शादी थी, मगर वो बारात लेके नहीं आया। वो दहेज की मांग कर रहा है, दहेज में मारुति मांग रहा है। एक महीने का टाइम रखा गया था।
घर वाल
एक महीने में गरीबी हालात में मेरे माँ बापों ने जब भी बहुत कुछ कर दिया।
कौन सी गाड़ी मांग रहा है?
जी।
क्या मांग रहा है?
बिलोरो मांग रहा है, बड़ी गाड़ी मांग रहा है, चार पहिया।
वहीं शाहजहांपुर में बीजेपी जिला पंचायत अध्यक्ष का बनना तय हो चुका है। सपा जिला पंचायत अध्यक्ष की सपा प्रत्याशी बीनू सिंह ने भाजपा ज्वाइन कर ली है। भाजपा ज्वाइन करने के बाद उन्होंने पर्चा वापस भी ले लिया है, जिसके चलते चुनाव मैदान में सिर्फ बीजेपी प्रत्याशी ममता यादव ही मैदान में रह गई हैं। ऐसे में शाहजहांपुर की जिला पंचायत अध्यक्ष ममता यादव का अध्यक्ष बनना अब तय हो गया है। पार्टी कार्यालय में कैबिनेट मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने सपा प्रत्याशी बीनू सिंह को भाजपा ज्वाइन कराई है। वहीं बुलंदशहर में पीओएस मशीन को हाथों में लेकर राशन वितरकों ने प्रदर्शन किया। अपनी मांगों को लेकर राशन वितरकों ने मलका पार्क के गेट पर प्रदर्शन किया। वहीं राशन वितरकों ने मुख्यमंत्री को इसको लेकर ज्ञापन भी दिया है। बता दें कि मांगे नहीं माने जाने से राशन वितरक परेशान है। बार बार शिकायत दर्ज कराने के बाद भी उनकी समस्या का समाधान नहीं हो रहा है।
हमें ना ही तो दो हज़ार बीस से कोई भाड़ा मिला है, ना ही कोई पल्लेदारी है, ना ही कोई कन्वेंस है, कुछ नहीं मिल रहा। जो हमारे पल्लेदार जो तोलता है राशन, उसका भी कोई आज तक पैसा नहीं मिला हमें। और जो हम पिछले महीने से पैसे जमा करते जाएं दो महीने से, उसका हमें कोई रिटर्न पैसा नहीं मिल रहा, ना ही हमें कोई कमीशन मिल रहा।
क्या मांग है आपकी?
हमारी ये मांग जो हमारा पैसा जमा हो हमें वापस हो।
शाहजहांपुर जिला पंचायत अध्यक्ष पद सपा प्रत्याशी बीनू सिंह दलबल के साथ भाजपा में शामिल हुई हैं। उनके साथ उनके प्रस्तावक क्षेत्र के दर्जनों कद्दावर सपा पदाधिकारी भी भाजपा में शामिल हो गए हैं। शाहजहांपुर में भाजपा प्रत्याशी ममता यादव निर्विरोध निर्वाचित होंगी। सपा के प्रत्याशी वीनू सिंह भारतीय जनता पार्टी रेती रोड पर कार्यालय में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की और अपने नाम वापसी की घोषणा की और भाजपा में ही विश्वास जताया।
विशेष कार्यक्रम ये ज्वाइनिंग का है। भारतीय जनता पार्टी की नीतियों और कार्यक्रमों से प्रभावित होकर माननीय मोदी जी और माननीय योगी जी के जो क्रिया जो कार्यशैली है उससे प्रभावित होकर श्री अभिषेक सिंह जी ने, श्री नीतीश कुमार जी ने और श्रीमती बीनू सिंह जी ने जो भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ज्वाइन की है, हम उनका स्वागत करते हैं और हम पूरा विश्वास दिलाते हैं कि ये लोग, इनके मान सम्मान का भी ध्यान रखा जाएगा और हर प्रकार से हमारी ये कोशिश होगी कि ये।
सहारनपुर में जिला पंचायत चुनाव को लेकर राजनीतिक भागदौड़ पर विराम लग गया है। गठबंधन के प्रत्याशी जयवीर सिंह ने अपना नाम चुनाव से वापस लिया है। भाजपा के मांगेराम चौधरी का एकमात्र नामांकन होने से निर्विरोध अध्यक्ष चुने जाने पर मोहर लग गई है। कई दिनों से चल रही उठापटक पर भाजपा ने जीत दर्ज की है।
भाजपा के मांगेराम चौधरी निर्विरोध तो निर्वाचित हो ही गए। आपको बता दें कि विपक्ष के एकमात्र प्रत्याशी जॉनी ने अपना नामांकन पत्र वापस ले लिया। वहीं मांगेराम चौधरी को नवनिर्वाचित अध्यक्ष का प्रमाण पत्र दिया जाएगा। चुनाव जीतने पर भाजपा नेताओं ने सोशल मीडिया पर भी बधाई देना शुरू कर दी है।
इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी आदरणीय मांगेराम चौधरी जी की जीत हुई है और जैसा मैंने नामांकन के दिन आप सबके सामने कहा था कि पर्याप्त संख्या बल के साथ और बोर्ड के अंदर स्पष्ट बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी इस चुनाव में विजयी होगा। हमारे एक साथी ने एक नामांकन किया था, आज उसने स्वेच्छा से प्रातः ग्यारह बजे अपना वो नामांकन पत्र वापस ले लिया और देश के नेतृत्व में आदरणीय प्रधानमंत्री जी और प्रदेश के नेतृत्व में आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में उस व्यक्ति ने आस्था व्यक्त करते हुए कि मैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास में विश्वास।
राजधानी लखनऊ में अपराधियों के हौसले बुलंद हो गए हैं। आरोपी बजरंग रावत ने सैकड़ों की संख्या में लोगों को एकत्र करके बीजेपी ऑफिस का घेराव किया। बता दें कि कुछ दिनों पहले सुशांत गोल्फ सिटी में दो पक्षों में मारपीट हुई थी, जिसके बाद दोनों पक्षों में ताबड़तोड़ गोलियां भी चली। उस समय मामला सामने आया था कि मामूली विवाद को लेकर दो पक्ष आपस में भिड़ गए। उन दोनों पक्षों का कई दिनों से विवाद चल रहा था, जिसके चलते गोलियां भी चली। वहीं अब मामले को आरोपी बजरंग रावत ने एक दूसरा मोड़ दे दिया है। इसी को लेकर दलित समाज को गुमराह करके डीजीपी ऑफिस का घेराव भी किया गया। बसपा सुप्रीमो ने भले ही जिला पंचायत अध्यक्ष पद के चुनाव से किनारा कर दिया हो, लेकिन बसपा के नेताओं पर एक के बाद एक टिकट के बदले मोटी रकम ऐंठने के आरोप लग रहे हैं। अब बहादुरपुर से बसपा के टिकट पर चुनाव लड़कर हारे प्रत्याशी ने बसपा के यूपी और उत्तराखंड के अध्यक्षों और सहारनपुर के कई बड़े नेताओं पर पैसे लेकर चुनाव लड़वाने का आरोप लगाया है। पीड़ित इस मामले को लेकर पुलिस अधिकारियों के पास पहुंचा। एस पी सिटी राजेश कुमार ने बताया कि इस थाना नकुड़ प्रभारी को इस संबंध में जांच कर कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है।
उसमें ये लिख जी जी उसमें ये लिखा गया है कि बसपा पार्टी के जो ये लोग हैं, जो नेता हैं, ये यहाँ लोगों को बहला फुसला के, खासकर सर्व समाज को, वैसे तो वैसे खासकर गुर्जर समाज को ही ये बहला फुसला के अपने जाल में फंसा लें। जाल में फंसाने के बाद ये क्या करें, पहले उनसे थोड़ी सी रकम है। जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आता चले आया, इन्होंने, मैं भी उसी का शिकार हुआ। मैं समाज सेवी था, मैं अपनी समाज सेवा लग रहा था। इन्होंने मुझे बहला फुसला के कि तुझे टिकट देंगे, टिकट भी दिया इन्होंने, और टिकट देने के बहाने मुझे तेरी मदद करवाऊंगी, मदद कराने के बहाने इन्होंने मेरे पैसे पैसे अंटे। शमसुद्दीन नाइन साहब जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने मुझे देवबंद पैसे दिए। इनसे अलग अलग जगह जो नरेश गौतम।
आज जन सुनवाई के दौरान एक व्यक्ति थाना नकुड़ क्षेत्र से आया था। उसने एक एप्लीकेशन दिया था, कुछ आरोप लगाया था उसमें कि कुछ लोगों ने उसको जिला पंचायत सदस्य का टिकट दिलवाने के नाम पे उससे कुछ पैसे उसके ले लिए हैं, अब वापस नहीं दे रहे हैं। इस पे एस एच ओ नकुड़ को इस संबंध में जांच करने और।
वहीं ताजनगरी आगरा में विगत पच्चीस जून को थाना सिकंदरा क्षेत्र में एक युवक ने अपने साठ साल के पिता की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी, जिसके बाद आगरा पुलिस ने खोजबीन शुरू कर दी। बता दें कि मथुरा के वृंदावन में एक अज्ञात व्यक्ति की डेड बॉडी डेड बॉडी बोरे में बंद मिली है, जिसके बाद पता चला कि वही व्यक्ति आगरा के थाना सिकंदरा का निवासी है। वहीं पुलिस के द्वारा जांच पड़ताल करने और आसपास के सी सी टी वी कैमरे को खंगालने पर पता चला कि मूलचंद पच्चीस तारीख को राजू गोला के साथ जाते हुए दिखा, जिसके आधार पर जब राजू से पूछताछ की गई तो उसके द्वारा बताया गया कि मूलचंद पर उसके पैसे लेने का मामला था और काफी समय तक पैसे न मिलने पर राजू ने अपने दोस्तों के साथ मूलचंद को वृंदावन ले जाकर शराब पिलाकर पत्थर से कुचलकर हत्या कर दी। आगरा पुलिस ने आरोपी को जेल भेज दिया है।
सिकंदरा में पच्चीस तारीख में पुलिस के पास एक सूचना मिली है, एक फूलचंद एक व्यक्ति है, साठ साल का है, वो घर से गायब है। इस तरह पुलिस को सूचना मिला, उनका लड़का ने आके शिकायत किया था। पुलिस ने तुरंत गुमशुदा रिपोर्ट दर्ज किया है। गुमशुदा रिपोर्ट दर्ज करने के बाद पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू किया है। आसपास इलाका में लोग छानबीन किया है और आसपास के इलाका का सी सी टी वी कैमरा वगैरह में तलाशी किया, ये किसी के साथ आ रहा है जा रहा है। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन चल रहा था। अगले दिन सत्ताईस तारीख में मथुरा डिस्ट्रिक्ट में वृंदावन थाना क्षेत्र में एक काली फ्लैट में एक डेड बॉडी मिली थी और डेड बॉडी में उसका एक टैटू वगैरह लिखी थी। उसके आधार पर जो फूलचंद का डेड बॉडी वहाँ पे पहचान हुआ, उनका परिवारजन का माध्यम से उनका निशाना पर रिकवरी हुआ है। उसका पोस्टमार्टम कराया है। पोस्टमार्टम में पता चला उसको भी पत्थर से।
वहीं सहारनपुर पुलिस को एक बड़ी कामयाबी मिली है। कुछ दिनों पहले देवबंद में सहकारी बैंक में हुई आठ लाख की लूट का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने घटना में शामिल आठ बदमाशों को एक मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार किया है। साथ ही लूटी गई पांच लाख बयासी हजार रुपए और अवैध असलों समेत एक कार भी बरामद की है।
आ, इसी महीने इक्कीस तारीख को थाना देवबंद के अंतर्गत एक लूट की घटना हुई थी, जिसमें जो ग्रामीण बैंक रहते हैं उसके कर्मचारी से आठ लाख रुपए बाइक सवार बदमाशों ने लूट लिए थे। इसमें हमारे जो एस ओ जी टीम और थाना टीम अथक प्रयास करके इस घटना का अनावरण किया गया है और इसमें एक अंतर्राज्यीय गैंग को भी पकड़ा गया है, जिसमें जिसमें अभी तक हम लोगों ने आठ लोगों का गिरफ्तारी किया गया है। इन लोगों के पास जो नाजायज़ असलाह और जो लूटे गए जो पैसों में पाँच लाख बयासी हज़ार रुपये अभी तक।
हमीरपुर के कोतवाली इलाके के लक्ष्मीबाई तिराहे पर बालू माफियाओं और ट्रक ऑपरेटर्स की गुंडई देखने को मिली। डी एम द्वारा ओवरलोड रोकने के लिए लगाई गई चेकिंग में तैनात सेल टैक्स अधिकारी की गाड़ी में ट्रक ने टक्कर मार दी। वहीं चेकिंग पॉइंट के सामने से मौरंग लदी ओवरलोड गाड़ी लोकेटर्स निकाल कर ले जा रहे थे, जिसके बाद ओवरलोड ट्रक का पीछा करने गई सेल्स टैक्स की गाड़ी को ट्रक ने कई बार टक्कर मारी। शाहजहांपुर में पुलिस अधीक्षक एस आनंद के निर्देश पर चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में कटरा थाना पुलिस ने दो गांजा तस्करों को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से पाँच किलो दो सौ ग्राम गांजा बरामद किया। गिरफ्तार किए गए दोनों अभियुक्तों से पुलिस ने कड़ाई से पूछताछ की। पूछताछ के दौरान जो तथ्य निकलकर सामने आए हैं उन पर भी पुलिस आगे की कार्रवाई करने की बात कर रही है। फिलहाल गिरफ्तार किए गए दोनों तस्करों को पुलिस ने जेल भेज दिया है।
ये थाना कटरा को कल दो अभियुक्तों को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। मुखबिर की सूचना के आधार पर दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया और इनसे पाँच किलो सौ ग्राम गांजा बरामद किया गया है। पूछताछ पर इन्होंने बताया कि ये बिलासपुर से इसको लाते हैं और फिर छोटी छोटी पुड़ियों में भेज देते हैं। इसमें जो अभियुक्त अनवर है, इस पर काफ़ी मुकदमे हैं लूट के और गैंगस्टर के। अभियुक्त जो।
देश में डेल्टा प्लस वेरिएंट ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है, लेकिन दूसरी तरफ एक अच्छी खबर भी सामने आई है। भारत ने कोरोना वैक्सीन को लेकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। भारत में जनवरी दो हज़ार इक्कीस में कोरोना वैक्सीन देने की मुहिम की शुरुआत हुई थी, जिसके बाद से अब तक बत्तीस करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। इस मामले में भारत ने यू एस ए और ब्रिटेन को पीछे छोड़ दिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने डेटा जारी कर इस बात की जानकारी दी है। और क्या कुछ है पूरा जो खबर, वो भी आप इस हमारी इस रिपोर्ट में देखिए।
वैक्सीनेशन को लेकर कौन है सबसे आगे? पहले स्थान पर भारत, दूसरे स्थान पर अमेरिका, तीसरे स्थान पर यू के। भारत ने कोरोना वैक्सीन देने के मामले में दुनिया के सभी देशों को पीछे छोड़ दिया है। भारत में जनवरी दो हज़ार इक्कीस में कोरोना वैक्सीन देने की मुहिम की शुरुआत हुई थी, जिसकी रफ्तार के आगे अब कई देश पीछे रह गए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी डेटा के अनुसार भारत में अब तक लोगों को वैक्सीन की बत्तीस करोड़ छत्तीस लाख तिरसठ हजार दो सौ सत्तानबे डोज दी गई है, जबकि अमेरिका में वैक्सीन की बत्तीस करोड़ तैंतीस लाख से ज्यादा डोज दी गई है। वहीं ब्रिटेन में अब तक सात करोड़ से अधिक वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है।
वैक्सीनेशन के मामले में भारत ने यूके को बहुत पहले पीछे छोड़ दिया था। केवल अमेरिका ही एकमात्र ऐसा देश बचा था जो वैक्सीनेशन में भारत से आगे था। भारत ने अब उसे भी पछाड़ दिया है। इस सूची में चौथे नंबर पर जर्मनी है, जहां अब तक सात करोड़ चौदह लाख से अधिक वैक्सीन लगाई गई है। पांचवें नंबर पर फ्रांस है, यहां अब तक पांच करोड़ चौबीस लाख से ज्यादा वैक्सीन के डोज दिए गए हैं। इस संबंध में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि भारत ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन में एक और उपलब्धि हासिल की है और दी गई कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की कुल खुराकों के मामलों में वह अमेरिका से आगे निकल गया है। कहां कब शुरू हुआ वैक्सीनेशन? भारत में सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस, यूके में आठ दिसंबर दो हज़ार बीस, अमेरिका में चौदह दिसंबर दो हज़ार बीस, इटली में सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस, जर्मनी में सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस, फ्रांस में सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से एक डेटा जारी किया गया है। इसके मुताबिक बाकी देशों की तुलना में भारत में देर से कोरोना वैक्सीनेशन का काम शुरू हुआ। आंकड़े में बताया गया है कि भारत में वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस से की गई, जबकि यूके में वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत आठ दिसंबर दो हज़ार बीस में हुई। अमेरिका में चौदह दिसंबर, इटली, जर्मनी और फ्रांस में सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस से वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई। लेकिन इन सभी देशों को पीछे छोड़ते हुए भारत वैक्सीन देने के मामले में पहले नंबर पर पहुंच गया है। Output desk, prime T V.
इस बुलेटिन में फिलहाल मेरे साथ बस इतना ही। आप देखते रहिए prime tv.